नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mandi online चैनल पर। दोस्तों, अभी अभी हरियाणा के लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खबर आई है। मौसम में बहुत बड़ा जो है, जो एक कहते हैं चेंज हुआ है, उसकी जो है एच ने जो जानकारी डाली है। चलिए हम बताते हैं आपको क्या है। पूरी वीडियो को देखिएगा ताकि पता चल सके कि मौसम में क्या क्या चेंजेस हैं हुए हैं। दोस्तों, मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी है जो है अभी अभी दी गई है कि उत्तर पश्चिमी ठंडी हवाएं चलने से हरियाणा राज्य में दिन का जो अधिकतम था और रात्रि का जो न्यूनतम तापमान था, मतलब जो तापमान है लगातार उसमें दो दिनों से गिरावट हो रही है। ये जो गिरावट है पंद्रह बारह दो हज़ार बीस तक जारी रहने की संभावना है। कल पंद्रह दिसंबर को न्यूनतम तापमान एक से तीन डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। मतलब ठंड जो है एक से तीन डिग्री सेल्सियस तक तापमान जो है टूटने वाला, ठंड बहुत ज़्यादा होने वाली है। वातावरण में नमी की अधिकता के कारण सुबह के समय धुंध रहने की संभावना है, परंतु कल दिन में व परसों सोलह दिसंबर को बीच बीच में हल्के बादल आने से रात्रि तापमान में हल्की बढ़ोतरी संभावित है। चलिए आगे देख लेते हैं आगे क्या क्या कहा है। अब तक तो हमने बात की थी क्या क्या चेंजेस हुए हैं। अब हम बात करने वाले कि क्या क्या सावधानियां किसान भाइयों को बरतनी चाहिए। चलिए देख लेते हैं। मौसम पर आधारित जो कृषि सलाह जो है मौसम विभाग की तरफ से और जो जो कृषि विश्वविद्यालय जो हिसार का एच है उसकी तरफ से बताई गई है। तापमान में लगातार गिरावट होने की संभावना को देखते हुए सब्जियों, छोटे फलदार पौधों, कम तापमान को असहनशीलता वाली फसलों, विशेषकर सरसों की फसल में बचाव के लिए हल्की सिंचाई व रात्रि के समय खेत में जिस ओर से हवा आ रही हो उस ओर से घास फूस से धुआं करके भूमि व वातावरण के तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना बन जाती है। इससे कम तापमान का फसल में पड़ने वाले नकारात्मक प्रभाव को कम किया जा सकता है। तो दोस्तों, जिन जिन किसान भाइयों ने ये फसलें बोई हुई, ज़्यादातर लोगों ने यही फसलें बोई हैं। सरसों तो आज के टाइम में मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा लोगों ने बोई है, लगाई हुई है। तो उन लोगों को इस चीज़ की बहुत ध्यान से लेने की ज़रूरत है। तो जिस तरफ से हवा आपको लगे कि उस तरफ से आ रही है, आप जो है धुआं कर सकते हैं या फिर हल्की सिंचाई भी आप कर सकते हैं रात के समय में, जिससे थोड़ी गर्मी है जो धरती को मिलेगी और पौधों पर जो है ठंड का प्रभाव नहीं पड़ेगा और किसी प्रकार की परेशानी का सामना हमें नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दिन प्रतिदिन की मंडी की जानकारी पाने के लिए घंटे वाला बटन जरूर दबाएं और ऑल पर क्लिक करें, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आपको समय पर जानकारी मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।